नमस्कार साथियों एक बार फिर मैं दिपंकर समद्दार चार्डर अकाउंटेट आपका दोस्त और बिजनेस ग्रोथ एसोसियेट आज बहुत महत्वपुर्ण चीज बताने जा रहा हूं जो पूरे भारत में हर कोई चर्चा करता है बहाया मुझे व्यपार करना है, मुझे अपना धंदा खोलना है, मुझे अपनी शर्विसेश चालू करनी है लेकिन भाया क्यों चालू करना है यह अभी तक पता नहीं है तो मैं आप लोगों को दो तरीके का मोटिवेशन बताता हूं जिसके कारण ये वाला बिजनेस चालू करते हैं और यह पूरा वीडियो देखते तक आपको क्लियर हो जाएगा क्या सज में आप वेपार के लिए तयार हो या सुर्णू तो बताओं सबसे पहले intrinsic motivation दूसरा extrinsic motivation intrinsic मतलब वह जो अंदर से अच्छा लगता है दिल से motivation है तो मैं आप पॉइंट वाइस कुछ motivation बता रहो खाली आप टिक करना क्या यह आपका motivation है yes or no सबसे पहला है passion और purpose अगर आपको कोई काम करने में परदस मजा आता है और आपको लगता है कि इससे बहुत सारे लोगों का भला हो सकता है तो यह काम अगर आप करने जाओगे तो आपको कौन सा motivation मिलेगा intrinsic motivation मन से खुशी मिलेगी क्योंकि यह काम भी अच्छा है आपको अच्छा भी लगता है और इससे पब्लिक का फाइदा भी होने वाला है दूसरा autonomy and independence भाई मैं अपनी मर्जी का मालिक हूँ जहां चाहूँ जा सकता हूँ जब चाहूँ जा सकता हूँ मेरी मर्जी जिससे वैपार करूँ मेरी मर्जी जिससे मैं वैपार ना करूँ कौन से client को रखना है किसको नहीं रखना है यह सारा चीज मेरे उपर है इसलिए क कौन सा खुशी है, यह intrinsic motivation है, self खुशी है आपकी, तीसरा है financial success, मुझे पैसे चाहिए, मुझे पैसे कमाने, जादा से जादा पैसे कमाने, और यह जो पैसे हम लोग कमाते हैं न, तो उसके कारण extrinsic motivation मिलता है, यह बाहरी खुशी है, लोगों को दिखता है, कि भाई यह बन्दा मस काम कर रहा है, और हमको बहुत मजाता है उसमें, yes or no? चौता है recognition and achievement, यह extrinsic motivation है, पब्लिक में जाकर हम लोग काम करते हैं, वहाँ पर हम लोग participate करते हैं, हम लोग को reward मिलता है, हम लोग को recognition मिलता है, हम लोगों को बहुत सारे जगा पर सम्मानित किया जाता है, अलग-अलग तरीके से हम पब्लिक डोमेन में जाते हैं, और वहाँ पर लोग हम लोगों से connect होते हैं, और उनको लगता है कि यह सही business कर रहा है, और यह जो खुशी है, यह जो motivation है, एक्स्ट्रिंसिक motivation है, बहुत powerful motivation है, आपको यह चाहिए या नहीं चाहिए, no doubt करना, पाँचवा important चीज है, challenges और growth, बहुत सारे लोग रहते हैं जिनको लगता है कि यार, जिन्दगी बहुत normal चल रही है, कुछ तो धमाल करेंगे, कुछ कमाल करने वाले, कुछ challenges लेने वाले, कोई ऐसा चीज करेंगे, जो कोई और नहीं कर रहा है, और हम लोग रुकने वाले नहीं है, अगर ये public में अभी नहीं आया है, तो हम लोग लाएंगे, धुवाधार लाएंगे, जबर्दस काम करेंगे, example ले लेते हैं, zomato swiggy, कौन सोच सकता है कि भाई, रेस्टोरेंट में जाकर खाने से ही मज़ा आने वाला है, लेकिन अब घर पे बैटके बोलता है नहीं, घर पे बैटके भी मज़ा सकता है, अपने परिवार के साथ मज़ा सकता है, जादा समय परिवार को देना चाहिए, यह education भी देना एक अपने आप में challenges था, और इसमें grow करना बहुत बड़ा challenges था, तो जैसे zomato swiggy ने concept लाया, grow कर लिया, जीरोधा ने concept लाया, discounting, stock broking का, और वो जबर्दस success हो गया, तो यह अगर आपका motivation है, कि भाईया challenge होना चाहिए और grow करना है, तो यह आपके लिए intrinsic motivation है, impact and contribution, बहुत सारे लोग बोलते हैं कि मैं जो भी काम कर रहा हूँ न, इससे पैसा तो मैं कमाऊंगा, लेकिन जादा से जादा लोगों के जीवन में, मैं positive असर डाल पाऊं, और लोगों को motivate कर पाऊं, लोगों को कह पाऊं कि भीया, आप सही रास्ते पर कैसे चल सकते हो, किस तरीके से आपके जीवन में development आ सकता है, आपके business में development आ सकता है, इस product को या इस services को use करके, कैसे आप अपने business का value बढ़ा सकते हैं, अपने life को और easy कर सकते हो, तो फिर ये कौन सा motivation हुआ, ये intrinsic motivation है, for example, दिपंकर समद्दार chartered accountant, जो की business coach है, ये video बना रहे था कि, ज़्यादा से ज़्यादा लोगों को कोई ना कोई सही रास्ता मिले, ये intrinsic motivation है, मेरा ये channel रखने का और video बनाने का, अगला motivation है fear and failure, इसका मतलब ये हुआ, डर और हार, ये दो चीज ऐसा है, जिससे हर कोई बहुत ज़्यादा डरता है, तो ये जो डर है डर के मारे बहुत सारे लोगों बहुत अच्छा काम कर लेते हैं, for example, जब मैं chartered accountancy के course में गया, पहली बार CA inter के exam दिया, exam दे के दोनों group एक साथ देने के बाद मैं fail हो गया, मेरे पापा बोले कि दिपंकर इस बार अगर अगले बार fail हो गया ना, तो पक्का तो ठेला चलाना, क्योंकि मैं तेरे लिए और कुछ करनी करनी सकता हूँ, कई पर गूस ने दे सकता, अगर को किसी नौकरी में कोई सिफारिष करनी सकता, मेरा कोई जुगान नहीं है, तो डर आ गया, मुला गा भीया, CA नहीं बने, तो ये तो ठेला चलाना पड़ जाएगा, तो ये जो फियर है, ये फियर के कारण भेंकर महनत करने लग गया हमें, और अपने आपको इतना स्ट्रक्चर किया, जैसी लगता था कि मैं सोने वाला हूँ, या फिर कहीं पे मेरा पावर काम होने वाला है, मैं पढ़ाई ढंक सा नहीं करने वाला हूँ, तो तूरान दूट के बैठता हूँ, भईया ठेला नहीं चलाना है, आगे काम करना, ये भी एक तरीके का मोटिवेशन है, ये इंट्रिंसिक मोटिवेशन है, आठवा चीज है, लेगसी बिल्डिंग, ये लेगसी बिल्डिंग मैं बहुत ज़्यादा ध्यान देता हूँ, मैंने अपने पापा को जीवन बर देखा, कि वो हमेशा किताब पढ़ते रहे, कुछ लिखते रहे, कुछ साहीत पढ़ते रहे, हम लोगों को कुछ पढ़ाते रहे, कुछ सिखाते रहे, कुछ स्टोरी सुनाते रहे, और जीवन भर को अगर मैं समराइज करूँगा, जहाँ पर मैं खड़ा हूँ, कि बेटा किताब पढ़ तेरे जिंदगी चेंज हो जाएगा तो वो legacy, वो सोच, वो culture हम भी अपने business में, अपने organization में डाल कर जाएं, रहें नहीं रहें, हमारे जाने के बाद भी पता रहें, ये सोच के कारण हमारा organization बढ़ा है, इस सोच को आगे बढ़ाना चाहिए, ये जो legacy legacy देने का funda है, legacy देने की सोच है, ये intrinsic है, 9th point है work-life balance, इसका मतलब ये, सबको लगता है, नौकरी में जाओंगा तो, सुबहरे 10 बज़े जाओंगा, सामको 7 बज़े जाओंगा, ये जो funda है न, ये लोगों को समझ में नहीं आता है, बोलता है कि भले वहाँ पर कुछ भी म कर लेते हैं, अगर ये कर लिया, तो ये कौन सा motivation है, intrinsic motivation, इसलिए क्योंकि किसी को पता नहीं है, कि आप balance कर पा रहे हो, या नहीं कर पा रहे हो, आप customer लेकर आ रहे हो, तो customer आपका help लेने के लिए, आपका खून चूसने के लिए, लेकिन वो customer भगवान होता है, ये अगर आ learning and curiosity, बहुत सारे लोगों को ना बहुत सारे चीज सीखने का मन करता है, अभी हमारा पुने में जो office है, वहाँ पर हमारी team में 5 लोग हैं, जो content में हमारा help करते हैं, और research करके लाते हैं, और उन में से, एक बच्चा को कहीं और दूसरे department में डाले गया, accounting department में, तो वो मुझे फोन करता है, message करता है, कि सर मुझे आपसे बात करना है, तो कल की बात बता रहा हूं, तो जब उसने फोन किया, तो मैंने बोला कि क्या बात है बिटा, बोले सर, जब मैं content में था ना, तो मैं बहुत सारी चीजें सीख रहा था, आप research कैसे करना हमको सिखाते थे, तो मेरे life म जिसमें आप दूसरों को सिखा पाते हो, तो इससे बढ़िया कोई बात नहीं है, इससे जबरदस कोई बात नहीं है, और लोग आपसे learning के लिए अगर connect हो जाते हैं, तो मज़ा आजाता है, इसलिए मुझे अपने काम में बहुत मज़ा आता है, और ये कौन सा motivation है, intrinsic, और आप से expect करने लगता है, और वास्तविक बात ये है, कि आप कई बार सक्षम भी रहते हो, कई बार मतलब maximum time आप सक्षम रहते हो सामने वाले की मदद करने का, तो ये जबरदस्त सोच है, ये जबरदस motivation है, लोगों को लगता है कि ऐसा बन जाओ वस, तो फिर ये motivation आपको business कर करने के लिए proside कर सकता है, तो दोस्तों जितने motivation मैंने बताएं, इसमें से अगर आपका motivation 6 या 6 से जादा है, 11 point मैंने बताया, तो फिर आप वैपार करना शुरू कर सकते हो, लेकिन कब शुरू करना है, इसके लिए अगर आप चाहो तो नीचे comment करो, मैं जवाब देने वाल है, हमेशे आप लों की मदद करना और समय पर सारी जान कर देना तुब बने रहेगा मेरे साथ, वीडियो को शेर जरू करिएगा, सब्सक्राइब करना मत भूलिएगा, आपका दिन जबर्दस्त और शूब